Hi friends, welcome to Tech Zilla channel. आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ Google Chrome में not enough memory to open this page, इस एरर को कैसे फिक्स करते हैं, इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करते हो, हम आज के वीडियो में देखेंगे। आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको विंडोज़ की प्रेस करना है, उसके बाद आपको जाना है व्यू एडवांस सिस्टम सेटिंग्स में। यहाँ पे देखिए व्यू एडवांस सिस्टम सेटिंग्स, इसको ओपन करना है। इसको ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे एडवांस सेलेक्ट करना है। उसके बाद आपको सेटिंग्स पे क्लिक करना है। सेटिंग्स पे क्लिक करने के बाद आपको फिर से एडवांस पे क्लिक करना है। एडवांस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा चेंज, उस पर आपको क्लिक करना है। ऑटोमेटिकली मैनेज यहाँ पे सेलेक्ट है तो आप इसको अनसेलेक्ट करना है। उसके बाद आपको कस्टम से सेलेक्ट करना है। यहाँ पे आपको टैप करना है 1024। उसके बाद आपको मैक्सिमम साइज सेलेक्ट करना है। यहाँ पे भी आपको टाइप करना है 1024। उसके बाद आपको ओके पे क्लिक कर देना है, ओके कर देना है। उसके बाद आपको अपना पीसी और लैपटॉप एक बार रीस्टार्ट करना है, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो आप इस तरह से इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ छोटा सा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करना ना भूलिए Tech Zilla चैनल को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।